Good evening and welcome to the chemical science. आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम Mannich reaction. तो Mannich reaction में क्या-क्या होना चाहिए देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास होना चाहिए कोई प्राइमरी या फिर सेकेंडरी अमीन। दूसरा होना चाहिए हमारे पास formaldehyde, H C H O formaldehyde, formaldehyde. और तीसरा हमारे पास कोई ऐसा कार्बोनिल ग्रुप जिसके पास हैविंग एक्टिव हाइड्रोजन होने चाहिए, that means alpha hydrogen होनी चाहिए। तो रिएक्शन मैंने यहाँ पे लिख दी है, प्राइमरी या सेकेंडरी अमीन, तो ये हमारे पास सेकेंडरी अमीन टू डिग्री, हमारे पास फॉर्मल्डिहाइड, और कोई ऐसा कार्बोनिल कंपाउंड जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन हो, तो ये है वो कार्बोनिल कंपाउंड जिसके पास अल्फा, ये कार्बन, ये अल्फा हाइड्रोजन है। और ये रिएक्शन होती है एसिडिक कंडीशन में। तो उसके बाद बनेगा हमारा ये प्रोडक्ट। कैसे बनता है हम मैकेनिज्म देख लेते हैं। पहले शुरू करते हैं हम यहाँ से N R two H, N R two इधर कर देते हैं एच इस तरह से, और इस पास आया लोन पेयर प्लस ये एच सी एच ओ। हम्म, अब इसका ये लोन पेयर जो है वो आखिर इस कार्बन कार्बोनिल पे अटैक करता है और ये वाला बॉन्ड कुछ इस साइड से ब्रेक हो जाता है और ये रिएक्शन रिवर्सिबल होती है। कहाँ कहाँ रिवर्सिबल होगी मैं अभी दिखाता हूँ। यहाँ से अटैक किया, ये इधर चला गया, ये हो जाएगा एच सी, ओ पे आ जाएगा माइनस, इस साइड एच, और इसके साइड नीचे जुड़ रहा है अभी एन, और इससे लगा हुआ है एन आर टू, और इसके साथ एक एच है। अब नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर से इधर बॉन्ड बनाया तो इस पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। जब इस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये अब हाइड्रोजन ये बॉन्ड इस तरह से ले लेगा और ये H plus यहाँ से निकलेगा। H plus निकलने के बाद ये चला जाएगा इस O minus के पास। यहाँ पर भी ये रिवर्सिबल होगा। मैं इसको थोड़ा चले ऐसे रहने देते हैं अभी। ये हो जाएगा C, ये हो जाएगा OH, ये हो जाएगा H, इस साइड भी H, नीचे की साइड ये हो जाएगा एन आर टू, ये हो जाएगा। अब इसको हम कराते हैं, हमारा एसिडिक कंडीशन में है तो हम इसको कराएंगे H plus से। अब इसके पास ऑक्सीजन के पास हमारे पास लोन पेयर है और ये लोन पेयर तो अपने इस पर अटैक कर लेगा। ये हो जाएगा ओ एच टू प्लस, ये हो जाएगा C O H two plus, इधर एच, इधर एच, नीचे की साइड आपके पास एन आर टू है, तो अब क्या होगा, तो ऑक्सीजन पे जैसे ही पॉजिटिव चार्ज आता है वो पहले से ही इलेक्ट्रोफि-, इलेक्ट्रोफिलिक होता है, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होती है। पॉजिटिव चार्ज आता है तो वो और भी तेज़ी से इलेक्ट्रॉन खींचने लगता है। तो ये वाला बॉन्ड जो है वो इस साइड ब्रेक होने लगेगा और इधर नाइट्रोजन के पास जो लोन पेयर है वो अपना लोन पेयर इस साइड दे देगा। कहने का मतलब ये ल-, नाइट्रोजन अपना लोन पेयर देकर यहाँ पर एक डबल बॉन्ड बनाएगा और ये वाला इलेक्ट्रॉन एच टू ओ ऑक्सीजन लेकर एच टू ओ निकल जाएगा यहाँ से। और जहाँ से एच टू ओ रिमूव होता है वो हमारी रिएक्शन रिवर्सिबल नहीं होती है। ये होता है माइनस एच टू ओ। हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था ना, जहाँ से एच टू ओ निकलता है तो वहाँ पर इवन मैकेनिज्म कुछ था, इसी तरह से वहाँ पर भी रिवर्सिबल नहीं था। तो ये हो जाएगा हमारा C double bond N R two plus और इसके साथ C H two, N R two double bond C H two. ये होता है हमारा इमिनियम आयन, इमिनियम आयन, बीच में थोड़ा गैप दे देना। ये बन गया हमारा इमिनियम आयन। अब क्या होगा, अब इसके बाद बारी आती है इस वाले की, C double bond O C H three, इधर सी एच टू और इसके पास ये अल्फा हाइड्रोजन जो है वो इस तरह से। अब इसमें अल्फा हाइड्रोजन है और इस तरह से दिखाया जा रहा है तो कहीं ना कहीं ये अल्फा हाइड्रोजन निकलने वाला है। अगर आपने पिछली वीडियो देखी है तो उसके हिसाब से यही लग रहा है कि यही होने वाला है। तो इसको सबसे पहले हम कराते हैं एच प्लस से, यहाँ पर भी ये रिवर्सिबल होगा और ये एच प्लस इसके पास है लोन पेयर, ये अपने लोन पेयर से इस ऑक्सीजन पर अटैक करेगा, ये ऑक्सीजन अपने लोन पेयर से इस हाइड्रोजन पे अटैक करेगा। यहाँ पर हो जाएगा C double bond O H, इस पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज और इधर सी एच टू और ये एच और इधर सी एच थ्री। मैंने अभी बताया जब ऑक्सीजन के पास पॉजिटिव चार्ज आता है तो वो और ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव हो जाता है, तो ये बॉन्ड इस साइड ब्रेक हो जाएगा और ये वाला बॉन्ड इस साइड ब्रेक हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या होगा हमारा, बस अब इसके बाद से रिएक्शन रिवर्सिबल नहीं, अब सीधी सीधी रहेगी। ये हो जाएगा C H two double bond C single bond O H और इधर सिंगल बॉन्ड सी एच थ्री, ये है। अब क्या होगा, <clears throat> अब ये अटैक करेगा इस इमिनियम आयन पर, तो इमिनियम को हम यहाँ पर लिख लेते हैं, यहीं पर प्लस करके, plus C H two double bond N R two और इस पर है प्लस। इस एच को मैं थोड़ा इस तरह से दिखा दूँ, अब ये एच अपना बॉन्ड देखिए, अब ये वाला बॉन्ड इस साइड मूव होगा और ये वाला जो है वो ये वाला कार्बन लेगा, पहले ये वाला कार्बन लेगा, यानी कि इस बॉन्ड से अब ये वाला अटैक होने वाला है। आप इसको चाहे इस तरह से दिखाएं या फिर इसको आप डायरेक्ट इस तरह से यहाँ से दिखाएं, और ये वाला बॉन्ड इस साइड से जुड़ने वाला है, इस कार्बन से नहीं, इस कार्बन से। पहले आप इसको इस साइड से दिखा लें, इस पर आएगा माइनस, इस पर आ जाएगा माइनस। अब ये माइनस अटैक करने वाला है, कुछ इस तरह से समझें, क्योंकि अब ये जो बॉन्ड बनने वाला है वो इस कार्बन से बनेगा, इस कार्बन से नहीं। क्या हो जाएगा हमारे पास, ये एन आर टू है। अब जब इस साइड ब्रेक होगा ये वाला बॉन्ड इस साइड ब्रेक हो जाएगा। अब ये इस साइड ब्रेक हुआ तो इस पर आएगा निगेटिव, और ये पॉजिटिव पहले से है, तो पॉजिटिव निगेटिव मिलके हो जाएंगे न्यूट्रल। ये एन आर टू हो गया। अब single bond C H two, single bond इधर हो जाएगा सी एच टू। अब ये एक बॉन्ड इससे बन रहा है और इससे बन रहा है ये सी एच टू से, सी एच टू से बॉन्ड बन रहा है, बन, बॉन्ड बन रहा है। ये वाला बॉन्ड बना है सी एच टू से। अब यहाँ पर हो जाएगा एक सिंगल बॉन्ड और उससे लगा सी, उससे लगा हुआ ये सी। अब इस सी से लगा हुआ इधर सी एच थ्री है और इधर डबल बॉन्ड ओ है, ये सी डबल बॉन्ड ओ है और इधर सी एच थ्री। देखिए एक बार फिर देख लीजिए, ये एन आर टू मैंने यहाँ पे दिखाया, इससे एक सिंगल बॉन्ड, क्योंकि ये बॉन्ड अब इस साइड ब्रेक हो गया ना, तो ये हो गया सी एच टू, ये हो गया सी एच टू। अब ये सी एच टू बॉन्ड बनाया इस सी एच टू से, क्योंकि ये वाला पहले इधर ब्रेक हुआ, फिर ये माइनस इससे बॉन्ड बना रहा है, तो इस इससे इस सी एच टू से अब ये जुड़ेगा ये वाला सी एच टू, तो ये हो गया ये सी एच टू। अब ये वाला बॉन्ड इस साइड ब्रेक होकर तब बनाया है, तो ये बचेगा यहाँ पर सिंगल बॉन्ड, तो ये हो गया सिंगल बॉन्ड। और इसके बाद इस कार्बन से ये सी डबल बॉन्ड ओ और इधर सी एच थ्री, ये सी डबल बॉन्ड ओ, ये सी एच थ्री, ये हो गया हमारा वही product C H three C double bond O C H two C H two N R two, C H three C double bond O C H two C H two N R two. इसमें ऐसे है, बस इसमें घुमा घूम कर आता है, ज़रूर थोड़ी है वैसे ही आए, थोड़ा सा घूम के आ जाता है। इसे हम कहते हैं मानिक बेस, मानिक बेस। हाँ, तो ये तो हो गई हमारी एसिड के प्रेजेंस में। तो क्या हम इसको बेसिक बेस के प्रेजेंस में कर सकते हैं? ये वाला जो स्टेप था हम इसको बेस के प्रेजेंस में कर सकते हैं कि नहीं? हम पिछली वीडियो में पढ़े हैं कि अगर हमें अल्फा हाइड्रोजन निकालना हो तो हम एसिड की कंडीशन में भी निकाल सकते हैं और बेस की कंडीशन में भी निकाल सकते हैं। तो इसमें भी थोड़ा देख लेते हैं। सी डबल बॉन्ड ओ, इधर सी एच थ्री है, इधर सी एच टू, इधर एच, बेस मतलब ओ एच माइनस।
यहाँ तक ये रिएक्शन हमारी कंप्लीट हो चुकी है, अब यहाँ तक लिख लेंगे। मैं इसको बस दिखा रहा हूँ कि क्या ये बेस के प्रेजेंस में रिएक्शन होती है या नहीं। अब इसको नोट करके या फिर कुछ और करके वहीं पर लिख लेंगे। तो ये बेस के प्रेजेंस में यहाँ से एच प्लस निकल जाएगा, ये बॉन्ड आ जाए, ये बॉन्ड इस तरह से ब्रेक होगा और इस पर आएगा minus C double bond O, यहाँ पे सी एच थ्री और यहाँ पे सी एच टू पे आ गया माइनस। अब ये फिर से इमिनियम आयन पे अटैक कर देगा। मैं इमिनियम आयन को यहीं पे लिख देता हूँ C H two N R two और इस पर है पॉजिटिव चार्ज। तो अब ये वाला माइनस चार्ज जो है वो इस कार्बन पे अटैक किया और ये वाला बॉन्ड इस साइड ब्रेक हो जाएगा। क्या हो जाएगा अब? तो ये हो जाएगा एन आर टू, फिर उसके बाद ये सी एच टू, ये सी एच टू बॉन्ड बना रहा है ये सी एच टू से। अब ये सी एच टू जुड़ा हुआ है C double bond O C H three, C double bond O C H three, ये और ये दोनों सेम है। तो Mannich reaction बेस के प्रेजेंस में रिएक्शन होती है, लेकिन इसका एग्जाम्पल बहुत ही कम देखने को हमें मिलता है। तो आप कह सकते हैं कि Mannich reaction ज़्यादातर केसेस में एसिड के प्रेजेंस में होती है, एसिड के प्रेजेंस में होती है। और अगर कोई आपसे पूछे कि बेस के प्रेजेंस में Mannich reaction होती है या नहीं, तो होती है, लेकिन बहुत ही कम, बहुत ही रेयर होता है ये। अब देखते हैं हम कुछ और ऐसे एग्जाम्पल। उसको देखने से पहले हम देख लेते हैं इसमें अगर हमें इसको शॉर्ट में करना होगा तो कैसे करेंगे। देखिए ये तो हो गई हमारी मैकेनिज्म, आपने देख लिया। शॉर्ट में करने के लिए हम रिएक्शन पर आते हैं। रिएक्शन पर हमें क्या देखते हैं, देखिए इधर है एन आर टू एच और हमारे पास प्रोडक्ट में क्या है एन आर टू और इसके साथ लगा हुआ एच गायब है। तो हम एच को इधर मार्क कर लेते हैं। एच को हम इस तरह से डब्बा में घेरते हैं। पहले हमें बॉन्ड से लेना देना नहीं है, अभी हमें सिर्फ जो गायब है वो देखना है। अब इसमें देखो सी एच टू है, सी डबल बॉन्ड ओ है, तो इसके बाद यहाँ पर सी एच टू है, इधर सी एच टू है, इधर सी ओ सी एच थ्री है, मतलब ये सी एच थ्री, ये सी डबल बॉन्ड ओ, ये C H three C double bond O ये पड़ा है, और ये सी एच टू भी पड़ा है, ये सी एच टू भी है, यानी कि यहाँ तक हमारे पास सेम है। और इससे एक हाइड्रोजन जो था अल्फा हाइड्रोजन, ये मिसिंग है। यहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन था ना, ये अल्फा था, यहाँ से एक हाइड्रोजन मिसिंग है और वो जुड़ गया फिर कार्बन से, यानी कि ये अल्फा हाइड्रोजन मिसिंग है, तो इस अल्फा हाइड्रोजन को भी हम घेर देते हैं।
यहाँ तक हो गया हमारा। और ये बचा सी एच टू, यानी कि ये सी एच टू और इसके साथ ये ऑक्सीजन जो था ये भी मिसिंग है, तो हम इस ऑक्सीजन को भी घेर दिए। टोटल क्या क्या मिसिंग है, एच एच ओ, यानी कि H two O minus H two O निकला हमारा। कहाँ निकला है एच टू ओ? हम मैकेनिज्म में कहीं ना कहीं निकला है, देखिए यार गवा है यार, माइनस एच टू यहाँ से निकला है ना, तो एच टू को यहाँ से निकल गया। अब क्या होगा, अब इसका जितना बॉन्ड है आप बॉन्ड को नहीं लेने देना, बॉन्ड हटा दीजिए यहाँ से, इस बॉन्ड से अब हमें कोई लेना देना नहीं। अब ये तो अपना निकल चुका है, एच टू ओ यहाँ से निकल चुका है। अब एन जो है वो इस फॉर्मल्डिहाइड से बॉन्ड बना लेगा, एक बॉन्ड इससे बना लेगा, और ये वाला सी एच टू जो है वो अब जो अल्फा हाइड्रोजन निकला उससे एक बॉन्ड बना लेगा। अब इसको मर्ज करके आप देखेंगे तो हमारे पास वही प्रोडक्ट होगा। जैसे देखिए एन आर टू, तो एन आर टू, इधर बचा सी एच टू, फिर उसके बाद सी एच टू, फिर उसके बाद है सी एच टू, ये है C H two, C O C H three, इधर भी सी एच थ्री। तो कहने का क्या मतलब है, नाइट्रोजन से हमारा एक हाइड्रोजन निकलेगा, फॉर्मल्डिहाइड से पूरा ऑक्सीजन निकलेगा, और जो हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड था जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन था वहाँ से एक अल्फा हाइड्रोजन निकलेगा। बाकी हम इसको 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 मर्ज कर देंगे, ये फॉर्मल्डिहाइड वाला जो है वो नाइट्रोजन से, और ये फॉर्मल्डिहाइड वाला जो अल्फा हाइड्रोजन निकलेगा वहाँ पर। अब हम देखते हैं कुछ एग्जाम्पल इसी शॉर्ट ट्रिक से। मैकेनिज्म मैंने दिखा दिया, आप इस तरह से कर सकते हैं। और शॉर्ट ट्रिक से एग्जाम्पल देखते हैं तो अभी हमें समझ में आएगा थोड़ा। तो अब देख लेते हैं एक क्वेश्चन उसी के बेसिस पर। वैसे ही क्वेश्चन मैंने लिख दिया है, वहाँ पर एन आर टू था, यहाँ पर एन एम ई एम ई, इधर ही अच्छा है, बाकी हमारा फॉर्मल्डिहाइड है। और ये हमारे पास ऐसा कार्बोनिल कंपाउंड जिसके पास हमारे पास अल्फा हाइड्रोजन है, एक्टिव हाइड्रोजन या फिर अल्फा हाइड्रोजन। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ से एच निकलता है, यहाँ से ओ निकलता है, यहाँ से एच निकलता है। बाकी इसको एन को इस सी से, फिर इस सी को इस सी से ऐड कर देना हमें, वही हो जाएगा हमारा प्रोडक्ट। ये हो गया हमारे पास, ये रिंग हो गई, इसके साथ ये डबल बॉन्ड ओ लगा है। अब ये जुड़ेगा इस सी एच टू से, जोड़ देते हैं, ये जुड़ गया हमारा सी एच टू से। अब ये सी एच टू जुड़ेगा इस एन से, और एन जुड़ा है एम ई टू से, इस ये सी जुड़ेगा एन से, अब एन जुड़ा है एम ई टू से। ये हो गया हमारा।
हम्म, तो ये हो गया हमारा मानिक बेस। लेकिन अब इसमें क्या है, अगर इसमें हम फर्दर मिला देते हैं M E I methyl iodide और उसके बाद एन ए ओ एच, इसमें अगर ये मिला हुआ हो फर्दर तो ये रिएक्शन आगे फर्दर प्रोसीड होती है। तो क्या बनता है अब इसके बाद, ये बनता है सी डबल बॉन्ड ओ, इधर ये बनता है, ये इसे हम कहते हैं इनोन। तो अब ये कैसे बना, इसका मैकेनिज्म हम देख लेते हैं। बाकी इसका तो मैंने बता दिया था, अब हम इसका देख लेते हैं। इसका मैकेनिज्म हम आप करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैकेनिज्म हम, हम उसका देखेंगे, मैकेनिज्म। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, वो जो है हमारे पास वहाँ पर क्या है, सी डबल बॉन्ड ओ, और मैं इसको इस साइड दिखा दूँ, C H two N M E two. इसको हम करा रहे हैं मिथाइल आयोडाइड से, M E I, M E I. देखिए इस नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, ये अपने लोन पेयर से इस एम ई पे अटैक करेगा और ये वाला आई अपना एक इलेक्ट्रॉन लेके चला जाएगा यहाँ से। तो इसे हम कहते हैं S N two attack, S N two attack. S N two attack में एक साइड से अटैक हो, दूसरी साइड से वो निकल जाए, उसे हम कहते हैं एस एन टू अटैक। तो अब हम क्या देखेंगे, ये एम ई से दो एम ई जुड़ा था, एक एम ई और आके जुड़ेगा तो हो जाएगा एन एम ई थ्री। ये सी डबल बॉन्ड ओ, इधर सी एच टू, इस एन से दो एम ई, चलिए एम ई टू, ये पहले था, एक एम ई और जो आके जुड़ गया और इस पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। क्या आया, पॉजिटिव चार्ज। अब हम इसको कराते हैं, एन ए ओ एच था, ओ, एन ए ओ एच था तो ओ एच माइनस कराएंगे, ये होता है एक बेस। अब बेस क्या करेगा, देखिए ये कार्बोनिल कंपाउंड, इससे कर, कर लगा हुआ कार्बन ये वाला अल्फा, और इधर है ये हाइड्रोजन। तो अब ये क्या करेगा, इस हाइड्रोजन को यहाँ से निकाल लेगा, ये हाइड्रोजन को निकालेगा यहाँ पर, इस, इस हाइड्रोजन को निकालेगा, यहाँ पर आएगा माइनस चार्ज। तो अगर मान लें यहाँ पर आएगा माइनस चार्ज, तो ये माइनस इस, इससे रेजोनेंस में जाएगा, ये माइनस इधर, ये वाला बॉन्ड इधर। तो हम इसको, ये, ये बॉन्ड इधर आ रहा है तो हम डायरेक्टली इसको कर दें ना, ये वाला बॉन्ड को हम इधर इस साइड कर दें और ये वाला बॉन्ड इस साइड, और यहाँ से एच ओ एच यहाँ से मिलकर माइनस एच टू ओ निकल जाएगा।
यहाँ पर भी माइनस एच टू आप लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ से एच एच वो निकल वो निकल रहा है ना। तो यहाँ पर आ जाएगा ये डबल बॉन्ड और ये सिंगल बॉन्ड, ओ पे आ जाएगा माइनस और बाकी ये ऐसे ही रहेगा। इधर आ गया डबल बॉन्ड, इधर आ गया ओ पे माइनस, ये हो गया सी एच टू, फिर उसके बाद एन एम ई टू, नीचे की साइड एक और एम ई और इस पर पॉजिटिव चार्ज। अब क्या होगा देखिए, अब ये ऑक्सीजन वाला जो ये माइनस चार्ज है ये ये देकर इधर बॉन्ड बनाएगा और जो इस इधर बॉन्ड बनाएगा ये वाला बॉन्ड इस साइड मूव होगा और जब ये इस साइड मूव मूव होगा तो इससे ये वाला ये नाइट्रोजन ये एक बॉन्ड एक इलेक्ट्रॉन लेके चला जाएगा, ये इसका वाला एक इलेक्ट्रॉन लेके चला जाएगा और इसके पास पॉजिटिव चार्ज है, ये एक इलेक्ट्रॉन इसके पास वापस आएगा तो इस पर आएगा निगेटिव, तो निगेटिव और पॉजिटिव मिलकर न्यूट्रल हो जाएंगे। तो यहाँ से क्या होगा वो देखिए, यहाँ से N M E two N M E three निकल रहा है यहाँ से और ये न्यूट्रल है, ये माइनस चार्ज निकलने के लिए लगा है। यहाँ से कुछ निकलता है तो माइनस लगाते हैं, कुछ ऐड होता है तो प्लस लगाते हैं। जैसे कि एम ई, यहाँ पर हम प्लस नहीं लगाए हैं क्योंकि इससे पहले प्लस दिखाओ या ना दिखाओ बात एक ही होती है, ये तो आप जानते होंगे, बहुत बेसिक है। यहाँ से निकल रहा है तो हम माइनस लगा, minus M E three, N neutral होकर निकल रहा है क्योंकि इसके पास पॉजिटिव था, एक इलेक्ट्रॉन लिया वो न्यूट्रल होकर निकला। अब बना हमारे पास क्या, वही जो हमारे पास ऊपर है वही बनेगा, ये हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ, और ये वाला देखिए एक एक बॉन्ड ये ऐसे था और दूसरा वाला एक बॉन्ड और आके ऐसे लगा, एक बॉन्ड ऐसे था दूसरा वाला ये आके लगा और यहाँ पर है सी एच टू। आप सी एच टू लिखें ना लिखें वो सी एच टू का मतलब होता है, यहाँ पर आप सी एच टू लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। इसमें ऐसा था इसमें ऐसा था, <laughs> हरदम घुमा के आ जाता ना प्रोडक्टो। तो इधर आ गया डबल बॉन्ड, इधर ये होता है इनोन, इनोन लिखा है इधर। तो ये हो गया हमारा। तो अब हम इतने का मैकेनिज्म भी देख लिए हैं, इतना का शॉर्ट ट्रिक हमें पता है कि अब हम इसको शॉर्ट में इस तरह से कर सकते हैं, तो इसका भी शॉर्ट देख लेते हैं, फिर उसके बाद इस पर भी एक एग्जांपल देख लेते हैं। चलिए इसमें शॉर्ट क्या होगा, इसमें शॉर्ट यही होगा कि एन एम ई टू यहाँ से निकल जाए और इधर जो एम ई है वो उससे जुड़ेगा और ये वाला बांड इस साइड आ जाए, बस। N M E two, N M E two इधर एम ई से माइन, हमें इसको निकालना नहीं, हमें एनोन बनाना है ना, तो इस बॉन्ड को हम इस साइड कर दें और इसको हम इधर से निकाल दें तो हमें मिल जाएगा वही। देखिए कैसे, कहने का मतलब मेरा क्या है, सी इधर है, ये सी एच टू है, इधर यानी एम ई टू है, तो अगर मैं इस बॉन्ड को इस साइड मूव करा दूँ, ये वाला बॉन्ड इस साइड, और इधर एन एम ई टू को हटा दूँ, तो इसको मैं यहाँ से इसको हटा दिया और यहाँ पर मैंने यहाँ पर डबल बॉन्ड कर दिया, बस ये और वो हमारा सेम है। हमें तो यही बनाना है ना, बस हो गया हमारा ये। अब देखते हैं इस पर एक और एग्जांपल इस तरह का, फिर उसके बाद एक और एग्जांपल देंगे थोड़ा डिफरेंट टाइप का। तो अब देखते हैं कुछ और क्वेश्चन हम। तो क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने दो, पहले इसको देख लेते हैं। चलो इसमें से एच निकलेगा, इसमें से ऑक्सीजन निकलेगा, और यहाँ से ये अल्फ़ा और ये है अल्फ़ा हाइड्रोजन, तो यहाँ से ये हाइड्रोजन निकलेगा। अब क्या करना है हमें, बस कुछ नहीं, इस एन को इस सी एच टू से, इस सी एच टू को इस सी से अटैच करके हमें यहाँ पर मर्ज करके लिख देना है, वही हो जाएगा हमारा। ये हो गया हमारे पास, ये C double bond O, C double bond O, इसे लगा हुआ सी एच टू, ये सी एच टू, फिर अब ये सी एच टू से लगेगा एक और सी एच टू। अब मैं सीधा करता हूँ ना, और इस सी एच टू से लगा हुआ ये एक और सी एच टू, ये सी एच टू, अब इस सी एच टू से लगा हुआ ये एन, ये एन, और एन से लगी हुई है हमारे पास रिंग, रिंग बना देंगे इधर। ओ अब किधर जाएगा, हो गया हमारा। हम्म अभी तक जितना भी हम अमीन यूज़ करते हुए आए हैं वो टू डिग्री था, ये भी टू डिग्री है। अभी जब हम नेक्स्ट ये वाला देखेंगे तो इसमें यह रहेगा वन डिग्री, अभी देखेंगे इसको भी। तो ये हो गया हमारे पास, जब हम इसको कराएंगे ये होगा मानिक बेस रिएक्शन। अब जब इसके आगे हमारे पास दिया हो M E I N A O N A O H, तब क्या होगा, अब इसके आगे रिएक्शन क्या होगी। अभी मैंने बताया था ये वाला बॉन्ड जो है वो हमें सिंपली इस साइड मूव कर देना है, बाकी इसको निकाल देना है, हो जाएगा हमारे पास जो प्रोडक्ट बनेगा इनोन वाला ना, ये हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ, इससे लगा हुआ ये सी एच टू, फिर इस सी एच टू से लगा हुआ एक और सी एच टू, ये सी एच टू, ये सी एच टू, अब इस सी एच टू के बीच में ये आ जाएगा डबल बॉन्ड, ये ये हो जाएगा हमारा एनोन, ये हो गया हमारा प्रोडक्ट, हो गया हमारा प्रोडक्ट। अब हम देखते हैं इस वाले को, इसमें क्या है, इसमें थोड़ा सा थोड़ा सा चेंज है। देखिए इसमें इधर भी अल्फ़ा है, इधर भी अल्फ़ा है, यहाँ पर भी अल्फ़ा हाइड्रोजन और यहाँ पर भी। चलिए पहले यहाँ पे देखते हैं, ये अल्फ़ा हाइड्रोजन, इसको बाद में देखेंगे भी, और यहाँ पर ऑक्सीजन, अब इस ये नाइट्रोजन जो हमारे पास प्राइमरी प्राइमरी एमीन है ना, और हर जगह पर हमारे पास नाइट्रोजन से सिर्फ एक ही एच लगा होता था, यहाँ पर दो एच लगे हुए हैं। चलिए अभी डिस्कस करते हैं। पहले एक एच को निकालते हैं और इसको मर्ज कर देते हैं। मर्ज होने के बाद क्या बनेगा हमारा वो देखते हैं। सी डबल बॉन्ड ओ और इस साइड का सेम है, इधर थोड़ा चेंजेस आएगा। यहाँ से हम शुरू करते हैं सी डबल बॉन्ड ओ से। ये है सी डबल बॉन्ड ओ, कुछ इधर इस तरह से, कुछ इधर इस तरह से। अब मैं थोड़ा थोड़ा चेंज करूँगा कैसे, अब वो देखते रहिए। इधर सी इधर सी, इस सी डबल बॉन्ड ओ से इधर सी है। अब इस सी से लगा हुआ एक एच है, C O two C H three है, सी टू एच फाइव है। चलिए अब इसको लगाते हैं कुछ इस तरह से। एच को मैं नीचे की साइड दिखा देता हूँ, इधर दिखाता हूँ C O two C H three और इधर इधर दिखा देता हूँ सी टू एच फाइव। यही है ना, यही है। फिर अब इसके बाद इस सी से लगा हुआ वही है और ये हाइड्रोजन जो है वो अटैच्ड होने वाला है अब इस इस कार्बन से ना। इसमें नाइट्रोजन मैंने इधर लिखा था तो अब इस नाइट्रोजन वाला उधर, थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा, इतना तो चलता है। ये इससे कनेक्ट होगा, ये हाइड्रोजन निकलेगा और ये फिर इस नाइट्रोजन से कनेक्ट होगा। फिलहाल अभी ये देखिए ये वाला कार्बन और इस कार्बन से जुड़ा हुआ C O two C H three C two H five, तो ये हो गया हमारे पास C O two C H three और ये हो गया सी टू एच फाइव। और नीचे की साइड अब क्या जुड़ेगा, अब ये कार्बन जुड़ेगा इस कार्बन से, यानी कि सी एच टू से, ये जुड़ेगा सी एच टू से, ये सी एच टू हो गया। अब ये सी एच टू जुड़ रहा है एन से, इस इसको हम इधर करके इधर दिखाते हैं एन। अभी इस एन से जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, इधर एच, तो सी एच थ्री को मैं इधर दिखा देता हूँ और एच को थोड़ा सा इस साइड। हम्म इसको इस तरह से बनाने का मतलब क्या है अभी आपको समझ में आएगा। देखिए अब इस कार इस कार्बोनिल से ये कार्बन जो है वो अल्फा कार्बन, यहाँ पर एक अल्फा हाइड्रोजन और प्रेजेंट है, और नाइट्रोजन से लगा हुआ एक हाइड्रोजन हमारा निकलता है, यहाँ पर भी एक नाइट्रोजन भी प्रेजेंट है। अगर हमारा रिएक्शन में ये फॉर्मल्डिहाइड एक प्रेजेंट और हो तो यहाँ पर एक बार और रिएक्शन हो सकती है ना। तो जब भी हम रिएक्शन, जब भी हम प्रैक्टिकल करते हैं लैब में, तो उसमें हम लेते हैं तो कोई एक मोल लेते हैं या फिर कुछ इस तरह से लेते हैं। हम ये ना कि सिर्फ एक सी एक फॉर्मल्डिहाइड लें और एक बार रिएक्शन हो। तो इसमें जब हम हम लेते हैं एक मोल लेते हैं तो इसका कई सारे बहुत सारे मॉलिक्यूल इसमें रहते हैं अभी सोल्यूशन में, तो इसके जो बचे हुए और भी सारे फॉर्मल्डिहाइड हैं वो आकर अब इससे रिएक्ट करेंगे। यानी कि अब यहाँ पर अगर आ जाए सी डबल बॉन्ड ओ, इधर एच और इधर एच, तो अभी यहाँ से निकल जाएगा यहाँ पर माइनस, यहाँ पर हम माइनस एच टू ओ लिख लेंगे ना। तो यहाँ पर आ गया ये अभी हमारे पास ये तो अब क्या होगा, यहाँ से एच टू को निकल जाएगा, एन जो है वो इस सी से जुड़ेगा, अब ये सी जो है वो इस अल्फ़ा वाले कार्बन से, तो अब क्या हो जाएगा हमारा, मैं आगे दिखा देता हूँ। चलिए, अगर अब हम इसको एक बार और एच सी एच ओ से करा देते हैं, H C double bond O, वैसे तो ये आपको ज़्यादातर जगहों पे एक ही स्टेप में मिलेगा, मैं ऐसे समझाने के लिए दो स्टेप में दिखा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। इधर ये सी डबल बॉन्ड ओ, इधर सी, इधर सी, इधर C O two C H three, इधर सी टू एच फाइव, इधर C O two C H three, इधर सी टू एच फाइव, इससे लगा हुआ ये सी एच टू, इससे लगा हुआ एन और एन से लगा हुआ सी एच थ्री। अब ये रहा, ये वाला बॉन्ड यहाँ से निकलेगा और इसके साथ यहाँ पर जो सी एच टू था वो सी एच टू एक बॉन्ड इधर बनाएगा और एक बॉन्ड इधर बनाएगा, यानी कि बीच में सी एच टू आएगा और एक बॉन्ड इससे और एक बॉन्ड इससे। तो यहाँ पर बीच में आएगा सी एच टू और एक बॉन्ड इधर और दूसरा वाला बॉन्ड इधर, तो यहाँ पर बीच में एक सिक्स मेंबर रिंग बन जाती है। तो ये रिएक्शन थोड़े डिफरेंट है, ये ये दो बार हो जाता है, एक बार होता हमारा ये बनता है, दो बार होता है तो एक सिक्स मेंबर रिंग बन जाती है। तो ये था हमारा Mannich reaction और उसके कुछ एग्जाम्पल। तो बस आज की इस वीडियो में आपके लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त, खुदा हाफिज़।